रुक करते हैं विस्तार से गतिविधि की ओर। Congress Party के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष व सांसद राहुल गांधी के बयानों ने ही देश के साथ साथ Congress Party को डुबाने का काम किया है और उन्हें आरबीआई व केंद्र सरकार पर आरोप लगाने से पहले अपनी पार्टी के पूर्व वित्तीय मंत्रियों व पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह से बात कर लेनी चाहिए। ये बात केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री anurag thakur ने अपने गृह क्षेत्र hamirpur पहुंचने पर कही। anurag thakur ने कहा कि राहुल गांधी को केंद्रीय बैंक के पास कितना रिजर्व पैसा होना चाहिए उसका अध्ययन करने की नसीहत दी।
Congress Party के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष व सांसद राहुल गांधी के बयानों ने ही देश के साथ साथ Congress Party को डुबोने का काम किया है और उन्हें आरबीआई व केंद्र सरकार पर आरोप लगाने से पहले अपनी पार्टी के पूर्व वित्तीय मंत्रियों व पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह से बात कर लेनी चाहिए। ये बात केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री anurag thakur ने अपने गृह क्षेत्र hamirpur पहुंचने पर कही। ठाकुर ने कहा कि राहुल गांधी को केंद्रीय बैंक के पास कितना रिजर्व पैसा होना चाहिए उसका अध्ययन करने की नसीहत दी।
कही, मुझे लगता है अपनी पार्टी के अंदर पहले जो अर्थशास्त्री हैं, चाहे उनके पूर्व प्रधानमंत्री हैं, पूर्व वित्त मंत्री हैं, उनसे बात कर ली होती तो शायद वो ये बयान नहीं देते। दुनिया भर के देशों के सेंट्रल बैंक्स के पास कितना रिजर्व पैसा पड़ा होता है, जस्ट उसका अध्ययन कर लें। और ये भारत सरकार ने नहीं कहा, ये आरबीआई की अपनी गठित की गई कमेटी ने कहा कि कितना पैसा आरबीआई के पास होना चाहिए और कितना भारत को सरकार को वापस देना चाहिए। क्या राहुल गांधी जी भारत के विकास के खिलाफ हैं? क्या राहुल गांधी जी नहीं चाहते भारत आगे बढ़े? क्या राहुल जी नहीं चाहते इस देश के लोगों को रोजगार मिल सके और व्यापार आगे बढ़ सके और भारत पांच ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बन सके? ये तय कांग्रेस को करना है। विपक्ष में है लेकिन सकारात्मक भूमिका निभाएं तो अच्छा रहेगा।
अपने चार दिवसीय प्रवास पर पहुंचे anurag thakur का hamirpur पहुंचने पर कार्यकर्ताओं ने गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। इस मौके पर anurag thakur ने लोगों की समस्याओं को भी सुना और जिला के आला अधिकारियों के साथ बैठक कर विकास कार्यों पर विस्तृत चर्चा भी की। पत्रकार प्रश्नों का जवाब देते हुए ठाकुर ने कहा कि जो पैसा आरबीआई दे रहा है उसका निर्णय उनकी गठित की गई कमेटी ने लिया है, न कि केंद्र सरकार ने। उन्होंने कहा कि क्या राहुल देश के हित नहीं चाहते हैं? इसका जवाब कांग्रेस को देना है और विपक्ष को सकारात्मक काम करना चाहिए।
देखने का मुझे लगता है मीडिया को भी अपना नजरिया थोड़ा सा बदलना पड़ेगा। पहले अगर प्रिंट मीडिया होता था तो उसके बाद इलेक्ट्रॉनिक आया, उसने एक एक्सपेंशन की, उसके बाद डिजिटल मीडिया आया, सोशल मीडिया पर एक नई आधार बना, वहां पर हजारों लोगों को रोजगार मिला। आज जो लिखने वाले पत्रकार को चैलेंज मिलता है वो एक कॉलमनिस्ट से मिलता है जो आपका ब्लॉग लिखता है। जो आप जैसे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के हैं तो आपको सोशल मीडिया वाले लोगों से चैलेंज मिलता है।
हर क्षेत्र में बदलाव आ रहा है। डिसरप्टिव टेक्नोलॉजी जहां पर आएगी वहां पर बदलाव आएगा, लेकिन वो नई संभावनाएं खड़ी करता है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जमाना है, लोग उस तरफ बढ़ रहे हैं। एंटरप्रेन्योर्स पहले कम होते थे, लोग रोजगार ढूंढते थे। आज का युवा रोजगार कम ढूंढता है, स्वरोजगार कारोबार के अवसर ज्यादा ढूंढता है। इसलिए स्टार्टअप्स जो देश में सक्सेसफुल होनी शुरू हुई उसका सबसे बड़ा कारण यही है कि आज का युवा एक्सपेरिमेंट करने के लिए तैयार है, चैलेंज लेने के लिए तैयार है और भारत की इकोनॉमी को एक नई दिशा में ले जाने के लिए अपना योगदान देने के लिए तैयार है। मुझे लगता है देश को इसको सकारात्मक ढंग से देखना चाहिए।
वहीं विपक्ष द्वारा वित्त मंत्री को बजट के निर्णयों को रोल बैक करने के सवाल पर ठाकुर ने कहा कि देश के हित में अगर कोई भी काम करना पड़े तो सरकार पीछे नहीं हटेगी। उन्होंने कहा कि बजट के बाद सभी से चर्चा की गई और उनको आने पर समस्याओं पर भी और उनकी समस्याओं पर भी बात की गई। उन्होंने कहा कि देश को दुनिया की सबसे तेज अर्थव्यवस्था बनाने के लिए सरकार ने कई कदम आगे बढ़ाए हैं।
देश पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी बने और अगले पांच वर्षों में हमने संकल्प लिया है कि भारत को इस दिशा में आगे लेकर जाएंगे। दो हज़ार चौदह तक एक पॉइंट आठ ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी भारत था और लगभग दो पॉइंट आठ ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी पांच वर्षों में बनी और अगले पांच वर्षों का हमने जो संकल्प रखा है वो अपने आप में बहुत महत्वाकांक्षी है, लेकिन मोदी जी ने जो कहा वो करके दिखाया है। और अगर ये सब करना है तो उसके लिए जो भी कदम भारत सरकार को उठाने पड़ेंगे भारत सरकार उठाएगी, क्योंकि दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था आज भी भारत है और आगे पांच वर्षों तक लगातार भारत रहे, इसके लिए जो भी कदम उठाने पड़ेंगे हम उठाएंगे। सेशन खत्म होने के बाद अलग अलग व्यापारियों से, उद्योगपतियों से, बैंकों से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से हम लोग मिले, यहां तक कि उपभोक्ताओं से भी मिले जो रियल एस्टेट सेक्टर के थे और रियल एस्टेट डेवलपर से भी मिले। इसलिए मिले कि किस सेक्टर में क्या समस्या है, उसको कैसे दूर किया जा सकता है। आप ये देखिए, कांग्रेस के समय पांच वर्ष के अंदर अठारह लाख करोड़ से बढ़ाकर अट्ठावन लाख करोड़ रुपए तक बैंकों ने बांट दिए। एक तरह से दोनों हाथों से लुटाया गया पैसा। हमने पिछले पांच वर्षों में उन्हीं बैंकों के पैसे को वापस लाने का काम भी किया।
इंसॉल्वेंसी बैंक्रप्सी कोड भी बनाया, एन एल सी टी का गठन भी किया और कहीं ना कहीं जो लोग पहले पैसा देने से इनकार करते थे आज स्वयं बैंकों को पैसा वापस देते हैं, लाखों करोड़ रुपए वापस भी आया। फ्यूजिटिव इकोनॉमिक ऑफेंडर्स बिल लाए, जिसके कारण जो दुनिया भर में लोग भागते थे पैसा लेकर, उनको विदेश से वापस लाने का भी कानून बनाया है। हमने वो हर कदम उठाया जो देश के हित में था। चाहे कोई बड़े से बड़ा नेता भी रहा होगा, अगर देश का पैसा चोरी करके गया है तो उसके खिलाफ भी कार्रवाई की तो मोदी सरकार ने करके दिखाई है। निर्णायक सरकार हमने दी है और निर्णय अगर एक कदम पीछे हटकर चार कदम आगे ले जाने वाले हों तो हम वो एक कदम पीछे हटकर चार कदम आगे जाने के लिए तैयार हैं।
वहीं देश में बदलते हालात पर ठाकुर ने कहा कि अब हर क्षेत्र में बदलाव आ रहा है और आज का युवा अब स्वरोजगार की ओर कदम बढ़ा रहा है। उन्होंने कहा कि आज युवा रोजगार कम और स्वरोजगार को ज्यादा ढूंढ रहा है, इसलिए स्टार्टअप ऑफ इंडिया देश में सफल हो रहा है।
कांग्रेस विपक्ष में बैठी है, थोड़ा और धैर्य बरते। हिमाचल निवेश चाहता है, विकास चाहता है, रोजगार उत्पन्न करना चाहता है और देश के अग्रणी राज्यों में खड़ा होना चाहता है। इसके लिए अगर हिमाचल के अंदर लोग पैसा लगाने वाले नहीं हैं तो निश्चित तौर पर देश विदेश से लोग आएंगे, पैसा लगाएंगे, रोजगार उत्पन्न करेंगे और हिमाचल को आगे ले जाने का काम करेंगे। मेरी अगर अभी बात सुनी होगी तो मैंने स्पष्ट तौर पर कहा कि दुनिया भर में सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था आज भी भारत है और आगे भी भारत रहेगा। और भारतीय जनता पार्टी की सरकार मोदी जी के नेतृत्व में हर वो कदम उठा रही है जो अर्थव्यवस्था को और ताकत दे और आगे बढ़ने का अवसर दे। और पांच ट्रिलियन डॉलर का जो हमने लक्ष्य रखा है दो हज़ार चौबीस पच्चीस का, उसको हम हासिल करेंगे।
हाँ सर, हिमाचल में जो इन्वेस्ट।